तो अबढ़ा आधल, अ़-बढ़ा, तोअधल, नव-बढ़ा, तो आधल, जिससान धूधly जीज़ाdd, ते अधल कुछ्ण ऐड़ा, प्सप्राइट और उन्हेट काृपश्वाल, फिव-बढ़ा, फिव-ब भूशान धूधै, की मा Ama terrus and दुश्मन करवाये, इसने तो दुश्मन ही मोल ले ली है, जिसके नाम में ही दुश्मन है, उस एक्वेशन को कैसे किया जाएगा, उनको गाना याद आता है, दुश्मन न करे, दोस्त ने वो काम किया है, उम्र भर का डिगरी भर का गम हमें इनाम दिया है, ऐसा नहीं है, आप लोग को लगता होगा कि असलेबस के टापिक्स हैं, दोस्ती करने पड़ेगी, दोस्ती में दुश्मन ही कहां से आ गई, so इसके सिरफ नाम में ही दुश्मन है, otherwise this equation is too simple, बड़ा हलका-फूलका सा mathematics है, थोड़ी लंबी जरूर है, लेकिन mathematics है वो continuously चली जा रहा है, इंटेगरीशन है, आपक density of a thermionic emission to work function phi and temperature T of emitting material, आपको पता है कि किसी भी metal में से electrons को निकालने के बहुत तरीके होते हैं, मेरी पिछली वीडियो में एक वीडियो है, जिसके अंदर emission of electrons की बात की गई है, लिंक में उसका description में दे दूँगी, आप लोग देख सकते हैं, उसके अंदर एक type thermionic emission जाती है, thermionic emission देखे क्या होती है, name से ही clear है therm plus ionic, therm मतलब heat और temperature की हम बात करें, ionic ions, यानि कि heat या temperature की वज़ा से जब हम ions बाहर निकालते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, thermionic emission, तो thermionic emission जो है, अब किसी भी metal में से आपको electron को बाहर निकालना है, अब electron को बाहर निकालना है, अब electron बिचारा जुड़ा हुआ है, अप लोग को पता है कि metal के अंदर metallic bond होते हैं, positive kernels होते हैं, electrons free होते हैं, और वो free electrons इतने free होते हैं, they are capable to move within the body of the conductor, but इतने bound होते हैं, they cannot leave or escape from the surface, बाहर नहीं जा पाते हैं, लेकिन आपको इस metal से इसको बाहर निकालना है, तो जिस potential के साथ, जि energy उसको देनी पड़ेगी, and that energy is known as work function, आपको पते है, the minimum energy required to remove an electron from metal surface is called work function, तो उसको हम πाई से denote करते हैं, temperature हो गया T, तो work function πाई और temperature T, इनको current density J के साथ interrelate करवाने वाली equation का नाम क्या है, Richardson-Dushman equation, ठीक है, तो अब होता क्या है इसके अंदर? कि temperature जैसे जैसे हम बढ़ाएंगे, हम यह मानते हैं कि we are providing energy to the electron, kinetic energy to the electron, आपको पता है, kinetic energy, kinetic theory of gases में, temperature बढ़ाने के साथ, वो बढ़ती जाती है, इलेक्ट्रोन को जादा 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 energy मिलेगी, तो भाई अब उचलेगा विचारा बहुत जादा उचलेगा work function phi और temperature के उपर किस तरीके से depend करती है, तो यह वो equation है, जो mathematically इनको relate करती है, this equation is called Richardson दुश्मन equation, j is equal to bt square e minus phi upon kt, b com Richardson constant बोलते हैं, t is the temperature, और phi यहाँ पर क्या है, work function है, k Boltzman constant है, जिसकी value आपको पता है, 1.38 into 10 raised to power minus 23 Joule पर Kelvin होती है, और t is the temperature, और यह जो b Richardson constant है, इसकी value होती है, 4 pi e mk square upon h cube, e is the charge on electron, elementary charge, 1.6 minus 1.6 into 10 raised to power minus 19 Coulomb, m is the mass of electron, h आपको पता है, भली भानती, Planck's constant है, तो यह equation है, अब हमें इस equation को करना है, derive, तो चलिए, प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं, क्यूंकि physics की अदालत, बिना सबूतों के नही है, तो अब उस अदालत में हम अपनी पैरवी करने चलते हैं, तो हम बात शुरू करेंगे, ड्रज से, सॉमर फिल्ड से, आपको पता है, फर्मी है, ड्रज है, सॉमर फिल्ड है, इन लोगों ने बहुत calculations की है, इलेक्ट्रों को कैसे बाहर निकाला जाए, बड़े यतन की है है, इन लोगों ने और इनकी जो studies थी वो electronic distribution को explain करती है, inside the metal, ड्रज अन सॉमर फिल्ड फिल्ड मेड थोरो studies of electronic distribution inside a metal, ड्रज ने क्या कहा था, कि free electron gas के साथ compare किया था, कि electrons अंदर ही अंदर, they are capable to move freely within the body of the metal, that means they behave like the gas particles, तो उसने उसको free gas बोलके उसकी study करी सो मरपिल ने quantum aspects को लेके potential हम लोग बोलें कि well है कुसको consider करके potential box consider करके one dimensional three dimensional consider करके और फिर calculations की Fermi ने Fermi Dirac statistical physics के according electrons की distribution study की inside the metal तो Richard sir ने इन सब की study की and उन्होंने ये decide कि let us move behind Fermi तो Fermi के concept को उन्होंने follow किया अब Fermi के according क्या चीज़ है कि metal के अंदर जो electrons है उनके पस freedom है move करने के लिए but at the boundaries there is huge unsurmountable potential मतलब उन्होंने metal को ये माना कि इस तरीके से एक box है यहाँ पर boundaries पे potential बहुत ज़ादा है अंदर अंदर electron कैसे भी move कर सकता है और अपने आप बिचारा निकल कर बाहर नहीं आ सकता वो पुए के अंदर फसा हुआ है अब क्या करना है कि अगर हम temperature increase करते है electron यहाँ पे है if you go on increasing the temperature आप बढ़ाते जाएं तो हम क्या करते हैं electron को velocity दे रहे हैं हम उसको kinetic energy दे रहे हैं and it may be possible the electron may come out of the metal अब मैंने मान लिया वही पर्मी की बाते मान कर हमने माना कि एक metal है जिसको हमने एक potential well मान लिया जिसकी depth हमने मानी है W यह देखिए diagram आपके सामने है तो हमने क्या माना कि यह एक metal है consideration according to quantum theory और यह जो इसकी पूरी depth है इसको हमने क्या मान लिया है W यानि कि अगर electron को यहां से बाहर आना है तो उसको कम से कम W amount of energy चाहिए but according to Fermi even at zero Kelvin temperature electrons के पास kinetic energy होती है आपने जिसको Fermi energy कहते हैं कि आप temperature कम करते जाएं करते जाएं electrons will go on settling down तो जो highest occupied energy level होता है उसको हम क्या बोलते हैं Fermi level और उस level की जो energy होती है उस energy को हम बोलते हैं Fermi energy तो Fermi कहते हैं कि zero Kelvin पर electrons के पास यह energy तो है आप यहां से electrons को बाहर निकाल सकते हैं लेकिन अब यह energy EF node Fermi energy at zero Kelvin यह भी sufficient नहीं है कि electron metal से बाहर आ जाए this kinetic energy is not sufficient to remove it outside the metal and this energy is called Fermi energy अब बगर electron Fermi level के अंदर present है यहां पर electron है आपको इसको यहां से बाहर निकालना है तो इतनी energy तो उसके पास already है total आपको W चाहिए थी W में से EF node उसके पास है suppose total 10 चाहिए 10 में से 4 उसके पास है तो बाहर आने के लिए उसको कितनी चाहिए 10 minus 4 is equal to 6 चोल तो उसी तरीके से W total थी W total चाहिए थी W total में से EF node उसके पास है तो उसको बाहर आने के लिए कितनी energy चाहिए W minus EF node तो अगर electron को बाहर आना है you'll have to give it minimum energy W minus EF node to escape it outside the metal surface अब मैंने माना कि metal के पास energy जो है वो E से लेके E plus DE range तक है और जो electrons अंदर ये अंदर move कर रहे हैं उनकी momentum की range भी यहां पर P है और P से GP पलस तक जाती है P plus GP तक जाती है momentum की range मैंने energy की range consider कर ली है मैंने momentum की range consider कर ली है so let us move ahead अब पर्मी direct distribution law हम directly implement करेंगे according to पर्मी direct distribution law occupation index number of electrons या number of particles per unit cell Ni by Gi आपको पते क्या होगा 1 upon E raise to power E minus EF upon KT plus 1 पर्मी direct distribution की law की जो derivation है ये भी मेरे previous जो statistical physics की lectures है उनके अंदर अलरड़ी बड़ी thoroughly बड़ी beautifully we have explained लिंक आपको description में मिल जाएगा you can go and watch now for the calculations of current और current density we need number of electrons per unit volume क्योंकि आपको पता है current density या current क्या होता है charge per unit time charge क्या होता है n into E यानि कि आपको number of electrons चाहिए but we need electron density जो की generally हमें पता होनी चाहिए किसी भी material की so I need current density उसके लिए मुझे क्या चाहिए number of electrons per unit volume number density so for this we have to find how many electrons are present per unit cell एक cell या एक level में कितने electrons present है so consequently we should find the number of levels in the given energy range पहले हमें number of levels find out करने पड़ेंगे number of electrons find out करने होंगे फिर हम उनको number of electrons per unit cell find out करेंगे तो पहले मुझे number of cells find out करनी होंगी कि वो कितनी है number of cells find out करने का तरीका फिर से वही रहेगा जो हुमारा पुराने distribution laws में रहा MB, B, E, F, D सब के अंदर हमने number of cells find out की with the same methodology again मैं कहूंगी मैं वहां से direct result उठा रही हूं आप लोग उस वीडियो में जाकर देख सकते हैं जहां पर फर्मी एनरजी की हमने calculations की है कि हमने वही face space consider किया उसके अंदर एक shell consider करी जिसका radius, inner radius P है, outer radius P plus GP है तो हमने उसका volume calculate किया और पूरा का पूरा फिर face space का volume लिया तो वहां से number of cells GP, GP जो यह momentum space के अंदर number of cells आई वो क्या ही GS, V, 4 pi, P, D square, D, P यह 4 pi, P, D, P इस shell का volume हो गया upon hq, अगे इन मैं कहूंगी कि जिन students ने पुरानी वीडियोज नहीं देखी है वो इन expressions के लिए उन वीडियोज को देख सकते है वहां से हमने यह direct result उठाया है GP, DP का भी, यहां पर GS क्या होता है spin degeneracy factor होता है जो electron के लिए 2 होता है तो आपके पास आजाएगा 2 तो इस value को हम यहां put करेंगे तो GP, DP, you will get 2V upon hq, 4 pi, P square, DP अब मैंने क्या किया equation number 1 यह वली इसको मैंने फिर से use किया और यहां पर इसको मैं क्या लिख सकती हूं DN, इसको मैंने G लिख लिया यह इधर चला गया यहां पर मैं फिर से आपको बता दे रही हूं कि NI को मैंने क्या put कर लिया DN, that is the minimum value of NI very small हमने consider किया now using equation number 2 यह वली value G की हम यहां पर put कर देंगे so DN हमारे पास क्या आजाएगा 2V upon hq, 4 pi P square DP exponential power E minus EF upon KT plus 1 to find the number of particles per unit volume क्योंकि यह number of particles है हमें चाहिए number of particles per unit volume तो मैं उसको divide करूँगी V से यह वला V हम इधर ले आएंगे नीचे, तो यहां पर यह आगया नीचे, जब इसका transpose लिया गया बिचारा नीचे आगया, इधर उपर था बहुत हवा में उड़ रहा था, हमने इसको नीचे ले आए तो Dn upon V is equal to 2 upon hq यह expression हमारे पास रह गई है Now in this equation number 3 हमें पता है कि जो यह term है 4 pi p square dp, this is the volume of momentum space और momentum space के volume को हम dpx, dpy, dpz भी तो लिख सकते हैं कान इधर से पकड़ो, इधर से पकड़ो है तो मेरा ही तो momentum space का volume चाहे है, ऐसे लिखो, चाहे है ऐसे लिखो, यह सेम है तो मैंने इसको क्या लिख लिख लिया है, dpx, dpy, dpz अब मुझे पता है कि momentum जो होता है वो क्या होता है, linear momentum mass into velocity along x axis यह क्या हो जाएगा, mvx y axis के लोंग mvy, z axis के लोंग mvz अब change in momentum, dpx क्या हो जाएगा, mass is constant mdvx, dpy क्या हो जाएगा, mdvz, dpy, dpz क्या हो जाएगा, mdvz अब इस इन चीजों को, यह जो तीन हो आएग, dpx, dpy, dpz इनको मैंने पुट कर दिया है, equation number 4 के अंदर तो अब देखे कहां में, क्या mode लेगी जब हम इसमें put कर देंगे, तो हमारे पास क्या आजाएगा, 2m3 upon hq, tvx, tvy, dvz, hq, e raised to power, e minus ef upon kt plus y अब हम बात करेंगे temperature की, when we increase temperature, energy of electron e increases, but firm energy तो same ही रहेगी, वो तो constant and that is the characteristic of metal itself, so exponential factor जो होगा, that will be increased, क्योंकि temperature को हमने क्या कर दिया, बढ़ा दिया अगर मैं temperature को बढ़ाऊंगी, तो यह factor increase हो जाएगा, अब यह factor बढ़ा हो गया, तो 1 इसके comparison में हम क्या कर देंगे, neglect, यहाँ आपको डेकेट लगानी चाहिए थी, so 1 will be neglected, तो मैंने यहाँ पर 1 को neglect कर दिया है, यहाँ expression में से 1 को हम गायब कर देंगे, बस थोड़ी थोड़ी manipulations चलती जाएंगे, उसके बाद हमने क्या किया, मैंने यह जो term है, denominator में इसको उपर ले जाऊंगी, अगर मैं इसको उपर लेकर जाऊंगी, यहाँ पर, तो यह क्या हो जाएगा, E उपर जाकर माइनस EF, माइनस EF, माइनस E अपोन केटी है, यह माइनस जब अंदर लेकर जाएंगे, तो E माइनस EF, अपोन केटी रह जाएगा, तो यही हमने यहाँ पर किया है, इस टाम को हम उपर ले गए हैं, तो 2M3, H3, EF, माइनस E, अपोन केटी, DVX, DVY, DVZ, अब मैंने ब्रेक कर दिया, यहाँ पर, इस EF को अलग, E को अलग, दोनों एनर्जी हैं, एक मयान में दो तलवारे नहीं रहती हैं, तो उनको separate करना पड़ा, तो हमने क्या किया, इसको E upon EF, E power EF upon KT, E power minus E upon KT, मैंने separate करके लिख लिया है, अब यहाँ पर यह जो सारी टाम, and this is a constant, मैं बार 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 इसको लिखूं, this is not of any use, तो मैंने इसको constant A मान, let us suppose, mass constant, h constant, पर में energy constant, temperature, यह जो है, बोल्समेन constant, यह सारी टाम जो रहेगी, as such, same, आगे बात करेंगे हम, कि changes कैसे आएंगे, तब हम इस a को दुबारा रख लेंगे, अभी हम velocity की बात कर रहे हैं, और momentum की बात कर रहे हैं, वहाँ पर यह quantity जो रहेगी, वो constant रहेगी, तो dn upon v क्या हो गया, इस सारे को हमने a पुट कराया, और we are left with this quantity, अब हमें क्या करना है, हमें पता है, energy क्या होती है, half mv square, kinetic energy of the electron, अब यह जो half mv square है, यह जो v square है, since v is the velocity, जिसका x component भी है, y component भी है, z component भी है, आपको पता है, velocity v, इसको हम क्या लिख सकते हैं, v v x i cap, v y j cap and v z k cap, यह लिख सकते हैं, तो इसका जो magnitude रहेगा, वो क्या हो जाएगा, v x square, v y square and v z square, और यही magnitude हमने यहाँ पर पुट किया है, so this is v square is equal to v x square plus v y square plus v z square, उसके बाद यह value यहाँ पर पुट हो गई है, अब हमारे पास यह expression आ गई है, e की value हमने पुट कर दिया, उसके बाद यहाँ पर, यह पिर से हम इन सारी terms को क्या कर दे रहेंगे, separate, तो यह term half mv square kt v x अलग कर दिया, v y अलग कर दिया, v z अलग कर दिया, minus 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 सब के साथ लग गया, x component के साथ मैंने d v x लिख दिया, y के साथ d v y और z के साथ d v z, तो यह expression म increase करें, तो अब electrons क्योंकि metal surface में से eject होंगे, हमें क्या करना होगा, इस expression को number of electrons emitting per unit area per second करना पड़ेगा, क्योंकि surface में से emit हो रहे हैं electrons, तो मुझे volume की बजाए area पर shift होना पड़ेगा, so I need to calculate number of electrons emitting from the surface per unit area per second, तो अब देखे कहानी क्या होगी, अब मुझे क्या करना है, यह जो dn by v, अगर मैं इसको velocity से multiply कर दूँ, देखे मैंने ऐसा क्यों किया, इसके dimensions, यहां इदर right side पे देखे, dn upon v, dn upon v क्या number of electrons per unit volume, मतलब इसके dimensions क्या होगी, 1 upon meter क्यों, मुझे चाहिए क्या, 1 upon meter square second per unit area per unit time, मुझे यह चाहिए, मतलब मुझे इस quantity को इस quantity में convert करना है, तो मैंने क्या किया, ध्यान से देखे, मैंने इसको meter per second से divide कर दिया, एक meter से एक meter cancel हो जाएगा, हमारे पास 1 upon meter square per second बस जाएगा, that means अगर मैं इस quantity को meter per second किसकी dimensions of velocity की, अगर मैं velocity के साथ multiply करती हूँ, तो मुझे means अगर आप number of electrons per unit volume को velocity से multiply करते हैं, तो dimensionally आपके पास क्या आजाएगा, आप देख लीजी ये dimension, इसकी L cube है, velocity की, आपको पता है meter per second है, so L T minus 1, ये multiply है और ये divide है, आपको पता है, तो ये क्या रह जाएगा, ये उपर, नीचे आजाएगा L2 ये रह जाएगा T, और ये ही हमें चाहिए था, per unit area, per unit time, dimensionally, तो मै मैंने क्या किया, velocity के साथ इसको multiply किया, since मुझे emission पहले x-axis के along, हम बात करते है, emission x-axis के along चाहिए, तो मैंने vx के साथ क्या कर दिया, multiply कर दिया, तो अब vx के साथ ये सारी term multiply होगी है, तो इस सारे के साथ as such क्या लिग दिया है, हमने vx लग दिया, now for total metal surface, क्योंकि ये तो ब integration, अब integration करते हुए ध्यान से देखिए, क्योंकि along x-axis integration, हमारी emission हो रही है, वो कहा हो रही है, along x-axis, तो इसके लिए limits क्या हो जाएंगी, electron के पास already कुछ energy थी, कितनी energy थी, half mvxy क्या होनी चाहिए, greater than equal to w होनी चाहिए, अगर उसको बाहर आना है, तो vx यहां से क्या हो जाए value तो infinity है, तो x-axis के लोग, root 2w से value क्या हो जानी चाहिए, infinity तक, y और z के लोग हमें mission चाहिए नहीं, तो हमने minus infinity से plus infinity, minus infinity से plus infinity, so last two integrals, क्योंकि right hand side के evil is similar है, तो हम इनको पहले solve कर लेते हैं, तो भी किस तरीके हम इनको solve करेंगे, I am going to consider y वाली term, पहले consider कर लेते हैं, minus infinity से infinity, kt e raised power minus half m vy upon kt dy, मैंने क्या किया, इस term को, ये वली term को पहले z पुट कर ले, यहां से vy square निकाला, 2 kt z by m, यहां से vy क्या आजागा, 2 kt z root upon m, अब आपने इस term को differentiate कर दिया, 2 vy, dvy, derivative किया हमने, dz, dvy की value क्या आ गई, vy इदर चला गया, अब vy की ये value value यहां पर पुट कर द ये value dvy की, ये value y square की, हमें क्या करनी है, यहां पर कर देनी है, पुट, और limits भी change करनी पड़ेंगी, no doubt, जब vy minus infinity हो, जब जो limits ही vy की थी, vy जब minus infinity होगा, तो z जो होगा, वो भी minus infinity, vy जब plus infinity होगा, तो z भी क्या हो जाएगा, plus infinity हो जाएगा, तो देखिए, इन value को मैंने considered integral क के अंदर put कर दिया है, तो हमारा जो expression है, वो z की form में आ जाएगा, और limits जो हो जाएगी, हमारी क्या हो जाएगी, minus infinity to plus infinity और ये value, यहां पर इस quantity के लिए हम standard integral use करेंगे, 0 से infinity, e power minus x, e power minus half, dz is equal to root pi होता है, लेकिन हमारे पास क्या है, minus infinity से plus infinity, ठीक है, और मैं क्या करूंगी, अगर इसका 0 से infinity वाले का twice कर दूं, तो मेरे पास same result आ जाएगा, 0 से infinity वाला standard integral root pi है, और minus infinity से plus infinity क्या हो जाएगा, 2 of root pi, तो वो हमने यहां put कर दिया, तो हमारे पास value क्या रह गई, 2 pi kt upon m, suppose this is equation number 6, तो यह y वाला solve हो गया है, z वाला भी हमें दुबारा से सारा solve करने की ज are the steps, यह चलते जा रहे हैं, यह चलते जा रहे हैं, और इसी तरीके से हम z वाले का answer भी क्या लिख लेंगे, 2 pi kt upon m, root, और यह दोनों 6 and 7 को हम कहां पर put करवा देंगे, अपनी equation number 5 के अंदर, इसकी value भी होगे, इसकी value भी होगे, अब हमें find out करनी, इस integral की value, तो पहले हमने दोनों values को put करवा दिया, equation number 5 में, तो यह root और यह root जब multiply हो जाएंगे, एक उसरे से cancel हो जाएंगे, 2 pi kt upon m, बच जाएगा, और हमारे पास यह bracket term रहे गए, जिसे हमें solve करना है, अब हमें integral इस यह वाला solve करना है, so let us do this, now, तो इस integral को solve करने के लिए देखिए, limits, root 2 w upon m, infinity, e raised power minus half mv square upon kt vxtx, इसमें फिर से मुझे variable बदलना पड़ेगा, उसी तरीके से मैंने इस quantity को t put कर लिया, vx square की value निकाल ली, derivative किया, और अब मुझे vx इदर जाके divide दरवाने की ज़रूरत नहीं है, पिछली बार की तरह, क्योंकि vxtvx की value ही, vxtvx की value ही मुझे चाहिए, तो vxtvx kt upon m dt2 से 2 cancel हो गया, अब इस value को हमने क्या करना है, इस integral में put करवाना है, और हमें limits भी change करनी पड़ेंगी, क्योंकि जब v की value root 2w by m होगी, तब चो t है, इसका value क्या हो जाएगा, आप यहाँ पर put कीजिए, इसको root 2w by m, यह बन जाएगा w by kt, limits change करना, बड़े lower level पर आप लोग करते हैं, हम vx square by 2k t is equal to t है, और जब vx का value root 2w by m है, यह मैं कहूँ यह है, vx की value, तो vx square का value क्या हो जाएगा, यह, क्योंकि vx क्या है, root 2w by m, तो जब आप यहाँ put करेंगे, 2w by m, 2k t, तो t क्या हो जाएगा, 2 से 2 गया, यह से गया, तो क्या बचा हमारे पास w by k t, तो हमारी lower limit क्या हो गई, w by k t, और अपर limit इसको infinity रखेंगे, तो यह, but natural है, infinity ही आएगा, तो हमारी limits क्या हो जाएगे, t की form में, w by k t से infinity, तो यह time बच गई है हमारे पास, उसी तरीके से अब हमें t के respect में integration करना है, तो k t by m bar आ जाएगा, e raised to par minus t dt, वाव, वाव, जादा easy हो गया यह तो, इसका integration तो हमें करना आता है, minus e raised to par minus t, फिर हम limits पुट करेंगे, e raised to power minus infinity जब पुट हो जाएगा, तो वो 0 बन जाएगा, फिर यह time आ गई है, यह minus और यह minus बार आकर एक बूस्टे को निस्तना बूत कर देंगे, तो k t upon m is equal to e raised to par minus w upon k t, अब इस value क तो हम पिर से अपनी वही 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 equation number 8 में पुट कर देंगे, यहाँ पर, यह जो first integral था, हमारा solve हो गया है, तो हमने यहाँ पर इसको put कर दिया, तो यह आ गया, a upon k t by m, e raised to power minus w by k t, 2 pi k t upon m, इसको जब solve किया, तो मुझे मेरी number density मेल गई, कौन सी, per unit area, per unit time, so this is number of electrons, per unit area, per unit time, a यह factor आपके पास आगया है, solve करके, अब जो a हमने, हमने जिस constant को a माना था, हम उस constant को दुबारा से पुट कर लेते हैं, ध्यान दीजे इस equation में, this was a, यह रहा a हमारा, तो यह a अब हम दुबारा इस equation में put कर देंगे, यह हमारी a की value है, हमने यहाँ पर दुबारा से इस e raised to power minus w, minus bracket can the w minus ef upon kt, और यह जो term है, w minus ef, यही work function था, यही work function था, याद कीजिए, diagram on the first page itself, यह minimum energy required to eject the electron from metal surface, that is nothing but work function, तो इसको मैं क्या put करवा सकती हूं, phi, इसको मैंने phi put करवा दिया है, और phi जो भी यह put हो गया, तो मेरे पास यह आगई है equation, this equation gives me the number of electrons emitted per unit area per unit time, अब हमें find out करनी है current density, current density क्या हो जाएगी, आपको पता है current density j, क्या होती है, current upon area, और current I क्या होता है, q by t, यह क्या होता है, n into e, q by t, q को put कराया, n into t, n is number of electrons, e charge on electron and यह quantity हम already find out कर चुके है, number of electrons per unit area per unit time, इसको हमने अपने यहाँ पर n लिखा है, और यह है e, तो यह हमने इसको यहाँ पर लिख लिया है, j is equal to n into e, और यह वली value n की यहाँ put करवा दी, मतलब यह सारी term e से multiply हो गई है, and this is nothing but Richardson-Dushman equation, और यह जो सारा factor है t की बजाए, यह सारा जिसमें t नहीं, उसको मैंने b लिख लिया, जिसको हम क्या बोलते हैं, Richardson constant, 4 pi e mk square upon h cube, so this is the proof for Richardson-Dushman equation for current density, इसके बाद अब आप लोग यह नहीं कहेंगे कि यह equation हमारी दुश्मन है, और दुश्मन ने वो काम कर दिया है, जो दोस्त भी नहीं करते हैं, so this was all about Richardson-Dushman equation, for any queries, you can contact me anytime, और किसी भी topic के आपको जरूर तो आप वो भी बता सकते हैं, thank you so much.